मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं class10 का chemistry लेके उपस्थित हूँ। आज हम लोग जो है चैप्टर फर्स्ट रासायनिक अभिक्रियाएँ एवं समीकरण इसको जो है पढ़ने के लिए जा रहे हैं। इससे पहले आप लोगों को हम class10 का फिजिक्स का पहला चैप्टर प्रकाश का परावर्तन कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका वीडियो आप जो है प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। उसके साथ ही मैथ का भी जो है कई चैप्टर कंप्लीट किए हैं, जैसे दो चर वाले रैखिक समीकरण हुआ, त्रिकोणमिति हुआ, आपका जो है निर्देशांक ज्यामिति, ये सब जो हम जो पढ़ा चुके हैं। यदि आप लोग जो है नहीं पढ़े हैं तो प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं। आइए हम लोग जो है chemistry में पहला चैप्टर अभी जो बात कर रहे थे रासायनिक अभिक्रियाएँ एवं समीकरण का, इसको हम लोग जो अंग्रेजी में chemical-reactions-and-equation कहते हैं, रासायनिक अभिक्रियाएँ एवं समीकरण। पहले हम लोग ये देखेंगे, ये जो चैप्टर का नाम है रासायनिक अभिक्रियाएँ, यह रासायनिक अभिक्रियाएँ क्या होता है, तब उसके बाद हम लोग जो है समीकरण पे जाएँगे। तो देखिए रासायनिक अभिक्रिया क्या होता है कि जैसे कि आप लोग जो है जानते हैं कि जो है दूध से जो है दही बनता है, तो दूध से दही बनना भी एक जो है रासायनिक अभिक्रिया है। जैसे लोहे में जंग लगना, ये भी क्या है कि जो है रासायनिक अभिक्रिया है। पहले हम लोग रासायनिक अभिक्रिया का डिफिनेशन देखते हैं। रासायनिक अभिक्रिया में क्या कह रहा है कि जब कोई पदार्थ, कोई भी पदार्थ है, कोई यौगिक है, कोई तत्व है, जैसे मान लिया जाए कि जो है ये H2, ये आपका जो है तत्व है, या कभी-कभी क्या होगा कि जो है CaO यह अभिक्रिया करेगा, तो CaO क्या है कि यह जो है यौगिक है। अब कह रहा है कि जब कोई पदार्थ अकेले या किसी अन्य पदार्थ के साथ मिलकर भिन्न गुण वाले नए पदार्थ बनाते हैं तो उसे हम लोग जो है रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं, और इसको हम लोग जो है रासायनिक परिवर्तन भी कहते हैं। इसको थोड़ा आप लोग जो समझिएगा कि हम अभी जो है बात कर रहे थे कि जो है कोई पदार्थ अकेले या किसी अन्य पदार्थ के साथ मिलकर क्या होता है कि अलग गुण वाले नए पदार्थ का निर्माण करता है, उसको हम लोग जो रासायनिक समीकरण कहते हैं। पहले एक उदाहरण हम लोग जो है देखते हैं। जैसे कि हम लोग जो एक उदाहरण लिए हैं कि ये जो है H two, H two ये हो गया हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन जो है गैस के फॉर्म में होता है, और O2 ये हो गया ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन भी क्या होता है कि गैस के फॉर्म में होता है। तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों एक दूसरे से संयोग करके H2O का निर्माण करता है, और H2O क्या है, यह लिक्विड है, यह जल है। अब आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि दो गैस मिलकर लिक्विड का निर्माण किया। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा कि हाइड्रोजन में गैस का गुण होगा, ऑक्सीजन में भी गैस का गुण होगा, लेकिन जल में क्या है कि जल में जो है लिक्विड का गुण है।
तो हम पहले भी आपको जो है बात कर रहे थे कि जो है भिन्न गुण वाले नए पदार्थ का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पे भी क्या हुआ कि जो है अलग गुण वाला नए पदार्थ का निर्माण किया। अब आइए इसमें एक और हम लोग जो एग्जाम्पल लेते हैं कि जैसे कि मान लीजिए कि हम लोग जो दूसरा एग्जाम्पल इसका जो है देखते हैं, ये पहला एग्जाम्पल हो गया, दूसरा देखते हैं कि मान लीजिए कि कार्बन ले लिए, कार्बन जो है ऑक्सीजन से संयोग करके क्या बनाया, CO2 बनाया। अब देखिए कार्बन ये एक तत्व है, ऑक्सीजन O2, यहाँ जो है ऑक्सीजन अणु के रूप में है, ये क्या बना रहा है, एक जो है यौगिक बना रहा है CO2, carbon dioxide gas. तो इसमें भी क्या हुआ कि दो तत्व क्या किया कि जो है संयोग करके नए जो है तत्व का निर्माण किया। और कभी-कभी क्या होता है कि बड़ा तत्व जो है टूट के छोटे जो है तत्वों का जो है निर्माण करता है। इसलिए हम लोग जो है परिभाषा में क्या लिखे कि जब कोई पदार्थ अकेला, तो अकेला भी क्या होता है कि टूट कर जो है नए पदार्थ का निर्माण करता है। इस तरह हम लोग जो है क्या देखें कि अभी तक हम लोग जो है रासायनिक अभिक्रिया देख रहे थे। यहाँ पे हम लोग जो है जैसे ये H2, इसमें हम लोग जो G देते हैं यानी गैस हो गया, ऑक्सीजन भी गैस हो गया, ये H2O जो हुआ ये क्या हो गया, ये जो है लिक्विड हो गया। ये एग्जाम्पल के बाद हम लोग क्या करते हैं, आगे देखते हैं। आगे क्या है कि आगे है अभिकारक। अभिकारक क्या होता है इसको हम लोग जो है पहले समझेंगे। अभिकारक हम लोग किसको कहेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया में जो पदार्थ भाग लेता है उसको हम लोग जो है अभिकारक कहते हैं। अब देखिए मान लेते हैं यहीं पे अभी हम लोग जो बात कर रहे थे हाइड्रोजन गैस का H2 का, और ये किससे संयोग किया था, O2 से संयोग किया था। संयोग करके क्या बनाया था, H2O जल बनाया था। तो रासायनिक अभिक्रिया में ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या क्या के भाग लिया। जब ये दोनों जो है भाग लिया तो ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को हम लोग क्या कहेंगे कि अभिकारक कहेंगे। रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहेंगे, अभिकारक। इसको हम लोग अंग्रेजी में रिएक्टेंट कहते हैं। आइए देखिए इसका भी जो हम लोग जो डिफिनेशन देखते हैं। डिफिनेशन हम क्या लिखे हैं कि रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को अभिकारक कहते हैं। वेरी सिंपल, आप लोगों को याद करने में भी जो है ये आसान होगा। हम जो है नोट्स जो बनाते हैं तो इस बात का हमेशा जो है ख्याल रखते हैं कि बच्चे को जो है कैसे आसान होगा, कैसे बच्चे को जो है इजी वे में जो है याद कर लेंगे। अब आइए हम लोग जो देखते हैं प्रतिफल। प्रतिफल क्या होता है। हमने अभी क्या किए थे कि जो है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को संयोग करके जो है जल बनाए थे। ये जो जल हुआ, ये जो हमको जो प्राप्त हुआ, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, प्रतिफल कहेंगे। और अंग्रेजी में प्रतिफल को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट बोलते हैं। जो तैयार हुआ उसको हम लोग क्या कहेंगे, प्रतिफल कहेंगे। इसका भी आप लोग जो डिफिनेशन देखिए, रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप, रासायनिक अभिक्रिया कराए, इसके बाद जो बना फलस्वरूप बने नए पदार्थ, ये H2O क्या है कि नया पदार्थ है, उसको हम लोग क्या कहते हैं कि प्रतिफल कहते हैं। यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, ये मिस हो गया है, यहाँ लिखेंगे हम लोग प्रतिफल। ये क्या हो जाएगा, ये होगा प्रतिफल।
रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप जो पदार्थ प्राप्त होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे, प्रतिफल कहेंगे। इस तरह आप लोग भी जो है यहाँ पे देखिए एक जो है एग्जाम्पल भी हम जो दिए थे कि H two plus C L two, यह हाइड्रोजन क्लोरीन से क्या करता है कि अभिक्रिया करता है और अभिक्रिया करके क्या बनाता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनाता है। ये जो दो देख रहे हैं ये हम जो है बैलेंस किए हैं। बैलेंस इसलिए किए थे कि यहाँ पे जैसे हाइड्रोजन का परमाणु कितना दो है, लेकिन यहाँ हाइड्रोजन कितना था, एक था, तो ये बैलेंस नहीं था। तब हम क्या किए, शुरू में दो दिए तो हाइड्रोजन तो दो ही हो गया, सी एल टू इसमें, इस सी एल भी क्लोरीन भी इसमें दो है, तो यहाँ पे अब कितना हो गया, क्लोरीन दो हो गया। तो ये जो है तीर से जो है पहले वाला भाग क्या कहलाया, अभिकारक, और जो है तीर के बाद वाला भाग क्या कहलाया, प्रतिफल कहलाया। तो अभी तक हम लोग जो है इसमें क्या सीखे, रासायनिक अभिक्रिया सीखे, अभिकारक सीखे और प्रतिफल सीखे। इसके बाद हम लोग रासायनिक अभिक्रिया की लक्षण पढ़ेंगे। रासायनिक अभिक्रिया का लक्षण क्या है, या फिर हम लोग जो है ऐसा भी जो है कह सकते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया की विशेषताएँ क्या होती है वह बताइए, तब भी इसका जवाब क्या होगा, एक ही जवाब होगा। तो हम लोग जो है, या फिर यह भी कह सकता है कि हम लोग जो है कैसे पता करेंगे कि रासायनिक अभिक्रियाएँ हो रही हैं। ये जितना भी हम जो प्रश्न किए इसका एक ही जो है आंसर होगा कि हम लोग जो है निम्न आधार पे कह सकते हैं कि जो रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, या इसको देखिए रासायनिक अभिक्रिया का जो है लक्षण। इसमें क्या है कि जैसे हम जो है रासायनिक अभिक्रिया के लक्षण में पहला में लिखे हैं कि जो है अवस्था में परिवर्तन। इसका मतलब यह हुआ कि जो जो पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है, यदि जो है अवस्था में परिवर्तन हो जाता है, तब हम लोग क्या कहेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। अब यहीं पे आप लोग देखिए कि ये क्या है कि हाइड्रोजन गैस है, यहाँ प्लस क्या दिए हम लोग, ऑक्सीजन गैस दिए, और ये मिलकर क्या बना, एच टू ओ बना, जल बना। तो गैस किसमें बदला कि जो है लिक्विड में बदला, तो ये क्या हो गया कि अवस्था में परिवर्तन। अब जो है पहला तो नंबर हम लोग जो है ये देखें कि अवस्था में परिवर्तन। दूसरा हम लोग जो देखते हैं, दूसरा पॉइंट है गैस की उत्पत्ति। रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप क्या होता है कि कभी-कभी जो है गैस का भी निर्माण होता है, गैस की भी जो उत्पत्ति होती है। आइए इसको भी हम लोग जो देखते हैं। इसमें देखिए ये जेडन है, जिंक है। जिंक को हम लोग क्या करते हैं, H two S O four hydrogen sulphate से जो है अभिक्रिया करा रहे हैं। तब क्या बनता है, तब जो है ये जिंक सल्फेट बनता है और हाइड्रोजन गैस जो है बाहर जो है निकल रहा है, यानी हाइड्रोजन गैस की क्या हो रही है, उत्पत्ति हो रही है।
अब देखिए एक बात यदि हम जो है यहाँ पे करें, हम आपको जो है ये रासायनिक अभिक्रिया का जो लक्षण पढ़ा रहे हैं, इसमें जो है सारा जो है उदाहरण में हम लोग क्या किए हैं कि जो है रासायनिक समीकरण दिए हैं, Chemical equation दिए हैं। और chemistry में Chemical equation यदि आप लोग जो है एग्जाम में लिखते हैं, Chemical equation यदि जो है देते हैं, तो आपका जो एक भी नंबर कटने की संभावना नहीं रहती है, आपको जो है कंप्लीट नंबर जो है मिलेगा। क्योंकि chemistry में समीकरण का यूज करने के बाद इसमें भी आपको जो मैथ के तरह नंबर जो उठा सकते हैं, सिर्फ जो वह हिंदी में उदाहरण लिखने से नहीं होगा। अब आगे देखिए कि अब ये तीसरा नंबर में हम लोग पढ़ेंगे अवक्षेप का बनना। यानी यहाँ पे अर्थ ये हो गया कि यदि जो है अवक्षेप बन रहा है तो हम लोग कह सकते हैं कि जो है रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। देखिए अवक्षेप कैसे बनता है, ये आप लोग क्या देख रहे हैं कि यह है सोडियम क्लोराइड, NaCl किसका सूत्र है, सोडियम क्लोराइड का सूत्र है। AgNO3 ये किसका सूत्र है, यह है सिल्वर नाइट्रेट का सूत्र है। तो सोडियम क्लोराइड सिल्वर नाइट्रेट से अभिक्रिया करके क्या बना रहा है, AgCl यानी सिल्वर क्लोराइड, और साथ ही क्या बना रहा है, NaNO3 sodium nitrate. तो यहाँ पे हम लोग जो है क्या देखते हैं कि ये जो आप लोग जो है सिल्वर क्लोराइड देख रहे हैं, ये जो है बर्तन की पेंदी में अवक्षेप के रूप में जो है प्राप्त होता है। ये जो है ठोस दही के जैसा होता है, दही के रूप में जो है ये प्राप्त होता है। इसी, इसलिए हम लोग जो, हम लोग यहाँ पे क्या देखें कि हम लोग ये देखें कि यहाँ पे अवक्षेप का निर्माण हो रहा है। जब अवक्षेप का निर्माण हो रहा है तो ये क्या होगा, ये रासायनिक अभिक्रिया होगा। यहाँ पे एक बात और भी हम लोग जो है समझ सकते हैं कि ये जो आखिर अभिक्रिया हुआ कैसे। जैसे कि आप लोग NaCl देख रहे हैं तो ये जब टूटेगा तो Na जो है प्लस होगा और Cl minus होगा। फिर इसी तरह AgNO3 है तो Ag पे क्या होगा कि जो है प्लस होगा, Ag पे क्या होगा कि प्लस होगा और जो है CNO3 पे क्या होगा कि माइनस होगा। अब देखिए कि ये जो है Ag में प्लस है और Cl में क्या है कि माइनस है, ये जो है एक साथ हो जाएगा, यानी अब यहाँ पे क्या हो जाएगा कि जो है AgCl हो जाएगा और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सिल्वर क्लोराइड। ये जो चार्ज जो है एक चार्ज इसमें प्लस है इसमें क्या है कि माइनस, वो कैंसिल हो जाएगा। उसी तरह यहाँ सोडियम में प्लस है और जो है Na3 में क्या है कि माइनस है, ये भी जो है कैंसिल हो जाएगा, जिसके बाद क्या बनेगा, NaNO3 बनेगा, यानी सोडियम जो है नाइट्रेट बनेगा। तो अवक्षेप आप लोग देख लिए कि अवक्षेप यदि जो है प्राप्त हो रहा है तब हम लोग क्या कहेंगे कि रासायनिक समीकरण या रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। आइए अब हम लोग जो देखते हैं ताप में परिवर्तन। ताप में परिवर्तन क्या होता है, हम यहाँ पे लिखे हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड CaO, इसको हम लोग जो है मार्केट में कली चूना के नाम से भी जानते हैं। कली चूना मतलब कली करता है, रंग करता है, इससे पेंट करता है। कली चूना में हम लोग क्या करते हैं कि जल जो है डालते हैं।
जब कली चूना जल के साथ अभिक्रिया करती है तब क्या होता है कि इसका जो है तापमान जो है बढ़ जाता है। आप यदि जो है इसके जो है इक्वस में हाथ डालेंगे तो आपका जो हाथ जो है आपको जो गर्मी महसूस होगी। अब देखिए ये जो है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एच टू ओ से अभिक्रिया करके क्या बनाता है, कैल्शियम जो है कैल्शियम ऑक्साइड जल से अभिक्रिया करके क्या बनाता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है। इसको हम लोग जो भकरा चूना भी बोलते हैं। और इसी ये क्या होता है कि इससे जो है हम लोग दीवार वगैरह जो है पेंट करते हैं। ताप में परिवर्तन हो गया। अब एक और पॉइंट बचा है, इसको भी हम लोग जो देखते हैं, ये है जो है रंग में परिवर्तन। अगला क्या है कि जो है अगला है रंग में परिवर्तन। रंग में परिवर्तन देखिए कैसे होता है। यदि जो है रंग में परिवर्तन हो रहा तब भी हम लोग क्या कहेंगे कि जो है रासायनिक अभिक्रिया जो है हो रही है। देखिए हम लोग जो क्या किए हैं कि कॉपर सल्फेट का जो है विलयन लिए हैं, इक्वस लिए हैं। इसमें एक बर्तन लिए हैं, बर्तन में क्या किया कि कॉपर सल्फेट का जो है इक्वस ले लिए, विलयन ले लिए। और ये जो कॉपर सल्फेट का जो विलयन है, जो इक्वस है, ये जो है ब्लू कलर का होता है, ये ब्लू रंग का है, ब्लू कलर है इसका। और इसमें क्या करते हैं हम लोग कि जो है एफ ई जो है डाल रहे हैं। जब इसमें हम लोग जो फेरस जो डालते हैं इस इक्वस में, तो ये इक्वस का जो है रंग जो है बदल जाता है। ये किसमें हो जाता है, ये हो जाता है ब्लू ग्रीन रंग का हो जाता है इक्वस, और इसका जो है पेंदी में कॉपर जो है बैठ जाता है। ये तब जो है क्या जो है बन जाता है, ये बन जाता है आपका आयरन सल्फेट। आयरन सल्फेट बन जाता है। और पेंदी में क्या होता है, ये कॉपर होता है। लेकिन इसका इक्वस का क्या होता है कि इक्वस का जो है रंग में परिवर्तन हो जाता है, ये हो जाता है ब्लू ग्रीन। पहले क्या था, पहले ब्लू कलर था, अब यह जो है ब्लू ग्रीन कलर का हो गया। इस तरह हम लोग क्या देखें कि रासायनिक अभिक्रिया में क्या क्या होता है, अवस्था में परिवर्तन होता है, गैस की उत्पत्ति होती है, अवक्षेप बनता है, ताप में परिवर्तन होता है और रंग में परिवर्तन होता है। हम आपको क्या कहें कि एक एक का जो है एग्जाम्पल के साथ जो है समझा रहे हैं। अब आगे देखिए, आगे हम लोग जो है देखेंगे कि रासायनिक समीकरण, रासायनिक समीकरण क्या होता है। रासायनिक अभिक्रिया इससे पहले हम लोग देखें, अब हम लोग देखेंगे कि रासायनिक समीकरण क्या होता है। अब देखिए इसका पहले हम लोग जो डिफिनेशन पे बात करते हैं। डिफिनेशन क्या है कि जो है रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों को, मतलब यह हुआ कि रासायनिक अभिक्रिया में जो जो पदार्थ भाग लिया उसको हम लोग सूत्रों की सहायता से संक्षिप्त निरूपण, संक्षिप्त का मतलब समझिए यहाँ पर मतलब हो गया शॉर्ट में, शॉर्ट में जो हम लोग निरूपित करेंगे उसी को हम लोग क्या कहेंगे, रासायनिक समीकरण कहेंगे। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा एक हम जो है एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल में यदि हम जो लिखे यहाँ पे क्या लिखे, कार्बन लिखे, और कार्बन को क्या किए हम लोग ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करा रहे हैं। तो कार्बन को जब हम ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराएँ तो ये जो है अभिक्रिया के फलस्वरूप क्या प्राप्त होगा, कार्बन डाइऑक्साइड।
कार्बन डाइऑक्साइड। अब यहाँ पे देखिए, ये इस तरह जो हम जो अभिक्रिया को जो लिखे हैं तो ये जो है रासायनिक समीकरण नहीं हुआ, ये हो गया शब्द समीकरण। इसको हम लोग शब्द समीकरण भी कह सकते हैं। अब यदि हम जो है यहीं पे कार्बन का जो है सूत्र, तो कार्बन का सूत्र क्या होता है, सी होता है। ऑक्सीजन का सूत्र क्या होता है कि ये जो O2 होता है। ये सब कार्बन और ऑक्सीजन क्या किया था कि रासायनिक अभिक्रिया में भाग लिया था, और इसको अब हम क्या किए, सूत्र की सहायता से निरूपित किए। निरूपित करने के बाद ये क्या बना, कार्बन डाइऑक्साइड। इसमें भी हम लोग सूत्र क्या दिए, CO2 दिए। अब यदि इस तरह का शब्द समीकरण को हम लोग जो है संक्षिप्त रूप में लिखते हैं, निरूपित करते हैं, तो इसी को हम लोग क्या कहेंगे, रासायनिक समीकरण कहेंगे। फिर से इसका जो आप लोग परिभाषा देख लीजिए, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों सूत्र को सूत्रों की सहायता से संक्षिप्त निरूपण ही रासायनिक समीकरण कहलाता है। हम जो आपको पहले भी बताए, हम हमेशा क्या करते हैं कि बच्चों का ख्याल रखते हैं कि उसको जो है कैसे आसानी से याद हो जाए। अब देखिए एक उदाहरण यहाँ पे भी हम लोग दिए हैं, H two plus C L two, यह क्या बना, हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बना। तो ये एच टू क्या है, संक्षिप्त हाइड्रोजन को जो हम लोग जो एच टू से निरूपित करते हैं। ये क्लोरीन है, ये एच सी एल है, एच सी एल बोलेंगे तो इसको हम लोग जो क्या समझेंगे, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल समझेंगे। अब आइए कह रहा है कि जो है रासायनिक समीकरण लिखने का नियम क्या है। हम लोग क्या पढ़ने के लिए जा रहे हैं कि रासायनिक समीकरण लिखने के नियम क्या है। तो देखिए कि रासायनिक समीकरण हम लोग जो लिखेंगे कैसे। देखिए रासायनिक समीकरण लिखने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले देखिए इसका पांच नियम है, रासायनिक समीकरण लिखने का पांच नियम। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि जो है अभिकारक को समीकरण के बाईं, ये बायां हाथ है, बाईं ओर जो है लिखेंगे, और प्रतिफल को समीकरण के दाईं ओर जो है लिखेंगे। इसको हम लोग जो है सी यहां देते हैं। अभिकारक को क्या किया, समीकरण के बाईं ओर, प्रतिफल को समीकरण के दाईं ओर। पहली बात हो गया। इसमें दो नियम हो गया, एक हम क्या बोले, अभिकारक को समीकरण के पहले लिखे एक नियम, प्रतिफल को समीकरण के बाद लिखे दो नियम। तीसरा नियम क्या है कि अभिकारक और अभिकारक के प्रतिफलों के बीच हम लोग जो है धन चिन्ह का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ यदि और जो है तत्व है, जैसे हम लोग मान लेते हैं बी मान लेते हैं, तो ए और बी के बीच हम लोग क्या करेंगे, धन चिन्ह का प्रयोग करेंगे। फिर से सुनिए, तीसरा नियम क्या है कि अभिकारकों के बीच धन चिन्ह का प्रयोग करते हैं। चौथा नियम देखिए क्या है, चौथा नियम यह है कि प्रतिफलों, मतलब यहाँ कई ठो है, प्रतिफलों के बीच हम लोग क्या करते हैं, धन चिन्ह का प्रयोग करते हैं। चार नियम आप लोग जो देख लिए। अब एक और जो है अंतिम और पांचवा नियम यह है कि अभिकारक और प्रतिफल दोनों के बीच हम लोग एरो के चिन्ह का प्रयोग करते हैं। ये पांच नियम हो गया। और यह एरो हम लोग को अभिक्रिया का जो है दिशा बता रहा है। तो हम लोग को यहाँ समझ में आ रही है कि ए और बी क्या है, अभिकारक है, सी और डी क्या है, इससे जो है बना है, ये क्या है, प्रतिफल है। इसको फिर से सुनिए कि समीकरण के बाईं ओर अभिकारक को लिखते हैं पहला नियम, समीकरण के दाईं ओर प्रतिफल को लिखते हैं दूसरा नियम, अभिकारकों के बीच धन चिन्ह का प्रयोग करते हैं तीसरा नियम, प्रतिफलों के बीच धन चिन्ह का प्रयोग करते हैं चौथा नियम, और क्या कि अभिकारक और प्रतिफल के बीच क्या करते हैं, एरो का चिन्ह का प्रयोग करते हैं, जो जो है समीकरण का दिशा बताता है। आइए हम लोग जो इसमें भी जो इसका जो है लिखे, इसको भी पढ़ते हैं हम लोग। रासायनिक समीकरण लिखने के नियम, अगर एग्जाम में पूछा आपको कि रासायनिक समीकरण लिखने के क्या नियम है, तो हम लोग जवाब लिखेंगे कि रासायनिक समीकरण लिखने के निम्नलिखित नियम है। पहला लिखेंगे, अभिकारकों को समीकरण के बाईं ओर लिखा जाता है, प्रतिफलों को दाईं ओर लिखा जाता है। अभिकारकों के सूत्रों के बीच धन चिन्ह का प्रयोग करते हैं, प्रतिफलों के सूत्रों के बीच हम लोग धन चिन्ह का प्रयोग करते हैं, अभिकारक एवं प्रतिफलों के बीच हम लोग तीर चिन्ह का प्रयोग करते हैं। ये पांच नियम जो है लिख दीजिएगा, और हम इस तरह आप लोग को जो है इसका लिखा है कि आपको जो है आसानी से याद भी हो जाएगा। अब देखिए अगला है क्या कि अगला है कि संतुलित रासायनिक समीकरण। हम लोग जो संतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहेंगे, अब हम लोग ये देखेंगे कि संतुलित रासायनिक समीकरण किसे देखेंगे। यहाँ पे देखिए, हाँ तो हम लोग बात क्या कर रहे थे कि संतुलित रासायनिक समीकरण, इसको अंग्रेजी में बोलेंगे बैलेंस्ड chemical equation. ये होता क्या है कि ऐसे रासायनिक समीकरण जिसमें समीकरण के दोनों ओर प्रत्येक समीकरण के दोनों ओर का मतलब एरो से पहले और एरो के बाद प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या समान होती है, उसे हम लोग संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। आइए इसको हम लोग जो समझते हैं कि जैसे कि एक एग्जाम्पल लिए हैं कि सी प्लस ओ टू, ये हो गया सी ओ टू प्राप्त हुआ हमको। हम लोग जो है अभिकारक में जो यहाँ सी देख रहे हैं आप लोग, तो सी में परमाणुओं की संख्या कितना है, एक है। सी की परमाणुओं की संख्या कितना हो गया, ये हो गया जो है एक। ऑक्सीजन में हम लोग परमाणुओं की संख्या की बात करेंगे तो ये कितना हो गया कि दो हो गया। ये हम लोग का जो ये हम किसको किसका देखें, हम ये देखें अभिकारक का देखें, है ना। अब हम लोग जो प्रतिफल में देखते हैं, प्रतिफल में भी सी कितना है, सी का परमाणु की संख्या एक है, तब तो ठीक है। और ऑक्सीजन में परमाणु की संख्या कितना है, ये जो है दो है, तो ये क्या हो गया कि बराबर हो गया। जितना जो है एरो चिन्ह से पहले था उतना ही क्या है कि बाद में है, इसलिए ये क्या हो गया, संतुलित रासायनिक समीकरण हो गया। अब आगे देखते हैं हम लोग, आगे क्या है कि एक है असंतुलित रासायनिक समीकरण। ऐसे रासायनिक समीकरण जिसमें समीकरण के दोनों और प्रत्येक तत्व की परमाणु संख्या समान नहीं होती है, उसे हम लोग कहते हैं असंतुलित रासायनिक समीकरण। अब इसको भी हम लोग जो है देखते हैं, एक एग्जाम्पल लिए हैं, जैसे है ये हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन से संयोग करके क्या बनाया गया एच टू ओ। अब इसमें हम लोग क्या करते हैं कि इसमें भी जो है H two plus O two, ये क्या बना है, ये बना है एच टू ओ बना है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए हाइड्रोजन में परमाणुओं की संख्या कितना, तो दो, ऑक्सीजन में परमाणुओं की संख्या कितना, तो दो, तो कुल जो है कितना हो गया है, इधर चार हो गया है। इधर आइए पर, प्रतिफल में देखते हैं, प्रतिफल में हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या कितना, दो, ये तो ठीक है। ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या कितना, तो एक, तो जब एक हो गया, इधर कितना हो गया टोटल जोड़ेंगे तो ये तीन हो गया। जब ये एक हो गया, यहाँ पे दो और यहाँ पे एक, इसका मतलब ये संतुलित नहीं है, ये असंतुलित है। ये क्या हो गया, ये असंतुलित रासायनिक समीकरण का ये जो है उदाहरण हो गया। और भी हम लोग जो इसका जो उदाहरण दे सकते हैं, जैसे दो नंबर में लिखिए एच टू, तो लिख लिए आप लोग, हाइड्रोजन का हम लोग जो क्लोरीन से अभिक्रिया कराते हैं, H two plus C L two, ये कितना होगा, एच सी एल बनेगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनेगा। तो यहाँ पे जो है अभिकारक में हाइड्रोजन कितना दो है, तो यहाँ एक है। क्लोरीन में जो है ये, अभी ये क्लोरीन में यहाँ कितना है, दो है, इसमें कितना है, एक है, इसलिए ये भी क्या हो गया कि असंतुलित रासायनिक समीकरण हो गया। इस तरह हम लोग जो है आज यहीं तक जो है रखते हैं। आप लोगों को मेरा जो है chemistry पढ़ाने का जो है मेथड कैसा लग रहा है कमेंट करके जो है ज़रूर बताएं। यदि आपको जो है वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को जो है लाइक करें, शेयर करें और जो है चैनल को सब्सक्राइब करें। और हम आप लोगों को जो है इस चैप्टर का जो है नोट्स जो है पीडीएफ में जो है उपलब्ध कराएंगे। Thanks for watching video, thank you so much.